हेलो दोस्तों, आज इस कहानी के लेख में हम आपको ऐसी एक सुंदर कहानी के बारे में बताएंगे जिन्हें सुनकर आपके अंदर उत्साह बढ़ जाएगा और आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए और भी मेहनत करेंगे। चाहे यह चुनौतियों पर काबू पाने, सपनों को हासिल करने या कठिन से कठिन समय में ताकत खोजने की कहानी है। आपको खुद पर विश्वास करने और कुछ भी कर सकने वाले दृष्टिकोण के साथ जीवन जीने में मदद करने के लिए यह एक अच्छी कहानी है। तो दोस्तों, चलो कहानी को शुरू करते हैं। एक बार एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन एक छोटे से गांव में आया जाता है। उसका मकसद होता है कि उस गांव में एक बड़ी सी फैक्ट्री लगानी है। वह एक ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर उसके सामने एक नदी होती है और उस नदी से उसको गांव तक पहुंचने के लिए दो विकल्प होते हैं। पहला यह कि वह सड़क के रास्ते घूमकर उस गांव तक पहुंचे, जिसमें लगभग दस घंटे लगेंगे, क्योंकि वहां तक पहुंचने का कोई डायरेक्ट रास्ता नहीं है। दूसरा रास्ता यह था कि वह एक नाव में बैठकर नदी के रास्ते उस गांव तक पहुंच जाए, जिसमें केवल बीस मिनट ही लगेंगे। तो अपना टाइम बचाने के लिए उसने उस नाव के ज़रिए गांव तक पहुंचने का फैसला किया। वह नाव बहुत छोटी सी थी, जिसमें एक तरफ वह आदमी बैठा था जो नाव चला रहा था और दूसरी तरफ बिजनेसमैन बैठा था। नाव में बैठने के थोड़ी देर बाद उस बिजनेसमैन ने नाव वाले से पूछा, मुझे पता है तेरी नाव में कौन बैठता है? तो नाव वाले ने बड़े भोलेपन से कहा, नहीं साहब, मैं नहीं जानता। तब बिजनेसमैन ने कहा, अरे तू अखबार नहीं पढ़ता है क्या? मेरी फ़ोटो हर दूसरे तीसरे दिन अखबार में छपती है। तो नाव वाले ने कहा, अरे साहब, मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता। मैं बहुत छोटा सा था जब मेरे पिताजी गुजर गए थे और अपने परिवार का ध्यान रखने के लिए मैं बचपन से ही काम में लग गया, इसलिए मेरा स्कूल बचपन में ही छूट गया। यह सुनकर उस उस बिजनेसमैन ने नाव वाले का मजाक उड़ाते हुए कहा, तुझे पढ़ना लिखना भी नहीं आता है, ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा। यह सुनकर उस नाव वाले को बुरा तो लगा, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। थोड़ी देर बाद वह बिजनेसमैन उस नाव वाले से बोला, अभी कुछ दिन बाद यह जो तू सामने ज़मीन देख रहा है ना, वहाँ मेरी एक बड़ी सी फैक्ट्री लगेगी, जहाँ पर हम मिनरल वाटर की बॉटल्स बनाएंगे।
उस नाव वाले को बात समझ नहीं आई। उसने कहा कि चीज़ की फैक्ट्री। तो बिजनेसमैन ने बड़े इरिटेट होकर उससे कहा कि वहाँ पानी की बोतलें बनेगी जो तेरे गांव में नहीं बिकती, लेकिन शहरों में बहुत बिकती है। तब नाव वाले ने कहा, अरे साहब मुझे कहाँ पता होगा, मैंने तो कहीं कभी इस गांव से बाहर निकला ही नहीं। फिर बिजनेसमैन ने उससे उसके ऊपर हंसते हुए बोला, तू कभी इस गांव से बाहर तक नहीं गया, मुझे पता ही नहीं कि शहर क्या होता है, ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा। उसकी बात सुनकर नाव वाले को सोच में यह लगने लगा कि उसकी ज़िंदगी किसी काम की नहीं है। यह सोचते हुए उसकी नाव पर से ही ध्यान हटी और नाव की एक बड़े से पत्थर से टक्कर हो गई, जिसकी वजह से नाव में पानी भरने लगा और नाव डूबने लगा। उस जगह पर पानी बहुत ही गहरा था और किनारा बहुत दूर था। नाव वाले को समझ आ गया कि अब इस नाव को बचाने का कोई तरीका नहीं है। फिर वह अपनी जान बचाने के लिए नदी में छलांग लगाने ही वाला था, तभी उसने बिजनेसमैन से पूछा, आपको तैरना तो आता है ना? तो बिजनेसमैन ने घबरा कर पूछा, ऐसा क्यों पूछ रहे हो, मुझे तैरना नहीं आता है। उसकी यह बात सुनकर नाव वाले को हंसी आ गई और बोले, साहब आपको तैरना तक नहीं आता, ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा। यह सुनकर उस बिजनेसमैन को अपनी गलती का एहसास हुआ और हाथ जोड़कर उसने नाव वाले से कहा, तुम जो मांगोगे मैं तुम्हें वह दूंगा, बस मेरी जान बचा लो। तो उस नाव वाले ने कहा, अरे साहब घबराओ नहीं, मुझे सिर्फ तैरना ही नहीं आता बल्कि डूबते हुए लोगों को बचाना भी आता है। आप मुझे कसकर पकड़ लो, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा। और फिर उस नाव वाले ने न सिर्फ अपनी बल्कि बिजनेसमैन की भी जान बचाई। तो हमें इस कहानी से यह बहुत बड़ी सीख मिलती है कि ज़िंदगी में कभी भी किसी की मजाक नहीं उड़ाना चाहिए या अपने से कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता कि कब कहाँ और कि, किसकी ज़रूरत पड़ जाए।